नमस्कार, मैं दीप्ति आज लेकर आई हूँ आप सबके लिए बहुत ही पौष्टिक और हेल्दी नाश्ता, जो हम सभी दालों को मिक्स करके बनाएँगे। दालों को रात में भिगो देना है ताकि वो बहुत अच्छे से फूल जाएँ और उसके बाद उन्हें सुबह अच्छे से पानी से धुल लीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दालें बहुत अच्छे से धुल गई हैं और इनको मैंने अच्छे से मिक्सी के जार में डालकर पीस लिया है। तो ये हमारा दालों का पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। मैंने बिल्कुल भी पानी नहीं डाला था, बिना पानी डाले पीसा है। अब यहाँ एक पैन लेंगे और पैन में डालेंगे हम दो चम्मच घी। आप तेल भी ले सकते हैं, उसमें डाल दीजिए आधा चम्मच जीरा, थोड़ी सी हींग और साथ में हरी मिर्ची। हींग वगैरह नाश्ते में काफ़ी हेल्दी होती है, इसलिए ज़रूर डालें। एक बड़े साइज़ का प्याज मैंने लिया था, उसको इस तरह से पतले पतले स्लाइस में कट कर लिया है। आज की जो नाश्ता की रेसिपी है, आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा वीडियो को और रेसिपी को शेयर कर दीजिएगा। अब हम क्या करेंगे, मैंने यहाँ पर ले ली है थोड़ी सी गाजर और थोड़ा सा बीटरूट। ये जो सब्जियाँ हैं आप अपनी मनपसंद डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने थोड़ी सी शिमला मिर्च ली है और गाजर और बीटरूट को मैंने ग्रेट किया था और शिमला मिर्च को पतला पतला कट कर लिया है। तो यहाँ पर हमें इन सब्जियों को 80 परसेंट कुक करना है ताकि ये हल्की सी क्रंची बनी रहे। अब हम डाल देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर। आप कुटी हुई काली मिर्च डालना चाहें तो डाल सकते हैं, वैसे इसमें फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। ऊपर से डालेंगे हरा धनिया और स्टफिंग रेडी है। अब यहाँ पर मैंने ले लिया है थोड़ा सा नमक, इसमें डाला है नमक थोड़ा ही डालिएगा क्योंकि हमने स्टफिंग में भी डाला है। haldi powder, मिर्ची पाउडर और ढेर सारा हरा धनिया, इनको हम डालेंगे दाल के बैटर में और इसको बहुत अच्छे से फेंट लेंगे। अब मैंने यहाँ पर लिया है आधा चम्मच से भी कम बेकिंग सोडा और आधे नींबू का रस। इससे क्या होगा, हमारा नाश्ता बहुत ही टेस्टी, फ्लफी और एकदम जालीदार बनकर तैयार होगा, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। अब इन सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे और यहाँ पैन में दोबारा से थोड़ा सा घी डाल देंगे। बहुत ज़्यादा घी नहीं लगता है, दो से तीन चम्मच घी यहाँ पर लगता है। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ काली सरसों के दाने, थोड़े से तवे पर मैंने इस तरह से डाल दिए। और इस नाश्ता को बनाने के लिए आप कोशिश करें कि नॉन स्टिक पैन का ही यूज़ करें। अगर इस तरह से बना रहे हैं, नहीं तो आप इस नाश्ते को स्टीम भी कर सकते हैं। ये स्टीम करने के बाद भी बहुत अच्छे से बनकर तैयार होता है और उसके बाद आप इसको फ्राई कर सकते हैं, तो फिर आप इसको लोहे के तवे पर भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर नॉन स्टिक पैन लिया है, आधे बैटर को मैंने डाल दिया है और इसको हम कवर कर देंगे।
ये देखिए तो जैसे ही ये ऊपर का हिस्सा ड्राई हो जाता है ना, ये देखिए जाली भी आ गई है और ड्राई भी हो गया है। नीचे का हिस्सा बहुत ही आसानी से चिपकता नहीं है, एकदम आसानी से निकल आता है, जबकि हमने बहुत कम घी का इस्तेमाल किया है यहाँ पर। अब हम क्या करेंगे, आँच को धीमा कर देंगे और हमने ये जो स्टफिंग तैयार की है ना, और यहाँ पर आप वो सब्जियाँ डाल सकते हैं जो आपके बच्चे बिल्कुल खाना नहीं पसंद करते हैं। और आप अगर इस तरह के नाश्ते में डालकर सब्जियाँ उन्हें सर्व करेंगे ना, तो वो सारी की सारी फिनिश करके आएँगे। मुझे तो ये लंच बॉक्स में बहुत ही हेल्दी लगता है, क्योंकि बच्चे दाल रोटी तो ले नहीं जाते हैं लंच बॉक्स में, लेकिन आप इस तरह से ढेर सारा प्रोटीन उनके लंच बॉक्स में दे सकते हैं सभी दालों को मिक्स करके। आँच को अभी हमें बिल्कुल धीमा कर देना है ताकि नीचे का हिस्सा डार्क ना हो। स्टफिंग को ऊपर से फैला देंगे। और अब हम क्या करेंगे, यहाँ ऊपर के साइड में बहुत ही हल्का हल्का सा बैटर जो हमारा बचा हुआ है ना, उसको डाल देंगे और स्टफिंग को हल्का सा यहाँ पर हमें इस तरह से कवर कर देना है। बहुत ज़्यादा कवर नहीं करना है, बस हल्का सा कवर कर दीजिए। जैसे कि सैंडविच वगैरह होता है ना कि सब्जियाँ भी ऊपर दिखती रहें और हल्की सी कवर भी हो जाए। तो ये देखिए यहाँ पर हमारी सब्जियाँ सारी दिख रही हैं, देखने में नाश्ता अच्छा लग रहा है, तो सोचिए खाने में कितना टेस्टी होगा और हेल्दी तो है ही बहुत। तो यहाँ पर ऊपर का हिस्सा जैसे ही हल्का सा ड्राई हुआ, देखिए ये नीचे का पार्ट सरक रहा है बिल्कुल, यानी कि नीचे का हिस्सा बहुत अच्छे से पका हुआ है। अब हम यहाँ पर एक प्लेट लगाएंगे और इसको इस तरह से टर्न कर देंगे। ये देखिए, देख सकते हैं आप कितना बढ़िया ये कितने अच्छे से सिकाया और जाली आपको समझ में आ रही होगी। और बस उस तरफ से भी इसको हमें पलटा कर अच्छे से पका लेना है। थोड़ा थोड़ा सा घी डाल दीजिए किनारियों से और इसको अच्छे से पका लीजिए। ये बहुत ही फूला एकदम सॉफ्ट जालीदार बनकर तैयार होता है। यहाँ पर इस नाश्ते को हमें दूसरी साइड भी पाँच मिनट के लिए अच्छे से पका लेना है। ये अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है, एकदम फूल गया है। और मैं इस तरह से नाइफ़ की सहायता से देख लेती हूँ कि चारों तरफ ये अच्छे से पका है या नहीं। तो देखिए मैंने सब तरफ नाइफ़ को डाल लिया है, तो ये बहुत अच्छे से एकदम क्लीन निकल कर आ रही है, यानी कि हमारा नाश्ता बहुत अच्छे से पक गया है। अब मैं आपको दूसरी तरफ भी दिखा देती हूँ इसको पलट के। ये देखिए, ये देखिए कितना बढ़िया नाश्ता बनके तैयार हुआ है। तो आप बताइए बच्चे खाएंगे ना इसको बहुत ही स्वाद के साथ। तो अभी ये गरम-गरम है, आप इसको गरम भी सर्व कर सकते हैं और ठंडे होने के बाद भी ये बहुत अच्छा लगता है। तो ये देखिए ढेर सारी सब्जियों के साथ प्रोटीन से भरा हमारा मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट तैयार है, जिसमें ना हमें मैदा, सूजी, बेसन, ना किसी तरह का आटा कुछ भी यूज़ नहीं करना है और ये टेस्टी सा प्रोटीन वाला नाश्ता बनके तैयार हो जाएगा। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये टेस्टी सी नाश्ते की रेसिपी, हेल्दी सी नाश्ते की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, रेसिपी को शेयर कर दीजिएगा और साथ ही आप सबसे रिक्वेस्ट है मेरी कि अगर आपको अच्छा लग रहा है मेरा वीडियो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। एंजॉय कीजिए टेस्टी सा नाश्ता।